हाय फ्रेंड, आप लोग कैसे हो? आप लोग ठीक ही होंगे। मैं हूं Mamta Vishwakarma. मेरे चैनल का नाम है Mamta Vishwakarma vlogs. आप लोगों का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज आप लोग के साथ है ना मैं बहुत अच्छा एक क्रीम लाई हूँ कि इसे आप सर्दियों में कैसे इस्तेमाल करें और इसमें मैंने क्या क्या ऐड किया है वो सारी जानकारी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो क्रीम बन के रेडी हो चुका है। तो मैंने इसमें क्या क्या ऐड किया है वो सारी जानकारी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो पूरा एंड तक ज़रूर देखिए। और हाँ, अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। आप इस क्रीम को बॉडी लोशन बोलिए या फिर फेस का नाइट क्रीम बोलिए, ये सारी चीज़ों पे काम करने वाला है। और ये क्या काम करेगा, कैसे काम करेगा, वो सारी जानकारी आप लोग के साथ शेयर करूंगी। और इसे बनाना कैसे है, लगाना कैसे, आपको मैं लगा के भी दिखाऊंगी इसे मैं लगाना कैसे है और कितनी बार लगाना है, वो सारी जानकारी आप लोग के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए इसे बनाना कैसे वो सबसे पहले आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने खाली कटोरी ले लिया है और इसमें सबसे पहले जो चीज़ मैं ऐड करने वाली हूँ, बहुत अच्छा ये प्रोडक्ट है, ये है नारियल का तेल, कोकोनट ऑयल। यहाँ पे मैंने डाबर का लिया है, आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने देखिए एक चम्मच भर के मैंने कोकोनट ऑयल लिया है। ये बहुत अच्छा बॉडी लोशन आज बनने वाला है और इसे आप बॉडी लोशन क्रीम बोलिए या फेस का कोई क्रीम बोलिए। अब मैं इसमें सेकंड जो चीज़ ऐड करने वाली हूँ वो है कच्चा दूध। हाँ, कच्चा दूध ही लेना है, बॉयल दूध बिल्कुल नहीं लेना है। कच्चे दूध में हमारे स्किन को अगर सर्दियों की वजह से हम धूप वगैरह में ज़्यादा टाइम बैठ जाते हैं तो हमारी स्किन काली पड़ने लगती है और ये क्लींजिंग का भी काम करता है कच्चा दूध। तो इन दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। इसमें सबसे ज़्यादा महत्व जो चीज़ है वो मिक्सिंग है। आप जितना मिक्स करोगे ना उतना अच्छा ये क्रीमी बनेगा। अब इसमें मैं थर्ड और लास्ट चीज़ डालने वाली हूँ, वो भी हमारे स्किन पे बहुत अच्छा काम करता है। तो वो चीज़ है aloe vera gel. Aloe vera gel पता है, यहाँ पे मैंने पतंजलि का लिया है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो जो आपकी स्किन पे सूट करे। यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच एलोवेरा जेल लिया है और इससे अच्छे से मिक्स करना है। मैंने आपको पहले बताया, आप जितना अच्छे से इसे मिक्स करोगे ना उतना अच्छा ये क्रीमी बनेगा और क्रीम बन जाएगा जब क्रीम में, तो ये पूरा आपके बॉडी में, फेस पे बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है। जो एलोवेरा जेल है इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है कि दूध और नारियल, कोकोनट ऑयल और एलोवेरा, ये तीनों को इतना अच्छे से मिक्स करना है जो कि क्रीम में बन जाए। तो चलिए यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है इसे बनाना कैसे है और इसे लगाना कैसे है। तो यहाँ पे मैंने, मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरा जो क्रीम है कुछ ज़्यादा बन चुका है, तो इस क्रीम को आप स्टोर करके भी रख सकते हो, पर हाँ आप इसे ज़्यादा दिन तक स्टोर करके नहीं रख सकते हो आ, क्योंकि इसमें हमने कच्चा दूध ऐड किया है। तो इसे आप दो से तीन दिन तक ही स्टोर करके रख सकते हो। तो यहाँ पे मुझे ऐसे लग रहा है मेरा ज़्यादा है, तो पहले मैं इसे स्टोर कर लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको बताऊँगी इसे लगाना कैसे। तो यहाँ पे आप कोई भी खाली डब्बा ले सकते हो, चाहे वो कांच का हो या प्लास्टिक का हो, आप कोई भी ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने प्लास्टिक के डब्बे में रख लिया है और इसका जो ढक्कन है वो टाइट होना चाहिए। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हो अगर आपके यहाँ पे ज़्यादा ठंडी ना हो, क्योंकि ये ठंडी जगहों पे अच्छे से रहेगा। तो चलिए अब इसे लगाना कैसे, तो सबसे पहले मैं आपको फेस पे लगा के दिखाऊंगी। आप मेरी फेस देख सकते हो, अभी हल्की सी ड्राई लग रही, पर लगाने के बाद मेरे चेहरे पे ऐसे लगेगा मैंने आ, कोई मॉइस्चराइज़र लगाया है। बिल्कुल भी आपको ऑयली नहीं लगने वाला। इसे थोड़ा सा लेके अपने फेस पे मसाज करना है और मसाज भी आपको कुछ नहीं, जैसे आप मॉइस्चराइज़र लगाते हो उसी तरीके से आपको लगाना है। पर अगर आप रात में लगा रहे हो तो इसे एक मिनट तक अपने फेस पे मसाज करके छोड़ देना। आप इसे रात में भी हाथों पैरों पे और फेस पे लगा सकते हो, या फिर आप दिन में नहाने के बाद भी आप हाथों पैरों पे और फेस पे लगा सकते हो। तो मेरा फेस पे का लगा के हो चुका है, तो मैं आपको हाथों पे भी लगा के दिखाती हूँ। बहुत अच्छा रिजल्ट है, आप लगा बनाओगे और लगाओगे तो ही आप लोगों को पता चलने वाला है। तो यहाँ पे मुझे तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट आया है, आप लोगों को भी बहुत अच्छा रिज़ल्ट आएगा। अगर आप लोगों को मेरा ये बॉडी लोशन क्रीम पसंद आया हो, जानकारी अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लेना। अगर मेरी जानकारी आप लोग को पसंद आई हो, अगर आप ट्राई कर रहे हो तो कैसा रिज़ल्ट आ रहा है प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.